हेलो दोस्तों, जय हिंद। मैं हरीश आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल examlive पर। दोस्तों, आज की क्लास में जो हम शुरू करने जा रहे हैं वो लास्ट क्लास में जो हमने स्टडी किया था आपके नंबर सिस्टम का जो पोर्शन था हमारा एक करोड़ तक की संख्या है, ठीक है, तो उसी टॉपिक को आज की क्लास में भी हम कंटिन्यू करेंगे। आज की क्लास में जो हम पढ़ने वाले हैं वो जो लास्ट क्लास में हम स्टडी कर चुके हैं, आपने अगर क्लास को देखा हो, जो भी स्टूडेंट ने अगर क्लास को देखा है कंप्लीट स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक, तो उस क्लास के अंदर जो हमने स्टडी किया था वो किया था कि जो आपकी संख्याएं होती हैं इनकी उत्पत्ति कैसे हुई, ठीक है, किस किस प्रकार की संख्याओं की हमको ज़रूरत हुई, उसके आधार पर हमने इन संख्याओं को काम में लेना शुरू किया। उसके बाद में हमने पढ़ा था संख्या पद्धति के प्रकार, ठीक है। उससे पहले की अगर बात करें तो हमने जो सीखा था वो सीखा था अंक क्या होते हैं और संख्याएं क्या होती हैं। उसके बाद में हमने संख्या पद्धति के टाइप्स पढ़े थे, जिसमें हमने पहला प्रकार पढ़ा था भारतीय संख्या पद्धति, दूसरा प्रकार हमने देखा था वो था अंग्रेजी या अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति, और तीसरा आपकी रोमन संख्या पद्धति। रोमन संख्या पद्धति आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। यह रोमन संख्या पद्धति एनटीपीसी और रेलवे के अंदर जो अभी जो एनटीपीसी के एग्जाम चल रहे हैं, सेवन्थ फेज का भी कंटिन्यू एग्जाम चल भी रहा है, इन एग्जामों में रोमन संख्या से संबंधित क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, लेकिन आपके सिलेबस में नहीं है तो हम स्टडी नहीं करेंगे। हम ओनली स्टडी करेंगे आपकी भारतीय संख्या पद्धति और अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति, जिसके अंदर हमने भारतीय संख्या पद्धति के बारे में स्टडी की थी कि भारतीय संख्या पद्धति में हम अंकों को किस तरीके से लिखते हैं, और उसके साथ ही हमने कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व किए थे जिनमें हमने देखा था कि हमको भारतीय संख्या पद्धति में कुछ अंक शब्दों में लिख के दे दिए जाते हैं और उनको पूछा जाता है अंकों में लिखिए, और दूसरा इसका विपरीत क्वेश्चन बनता है कि हमको अंकों में संख्या दे दी जाती है और हमसे पूछा जाता है कि इनको शब्दों में लिखिए। तो ये चीज़ हमने स्टडी कर ली थी, फिर भी आज की क्लास में हम हम रिवाइज कर लेते हैं। देखिएगा, स्टार्ट करते हैं। हमने जो स्टडी किया था वो ये किया था, हमने इस तरह की टेबल एक लर्न की थी, इस तरह की टेबल हमने क्या की थी बच्चों, याद की थी। इस टेबल के अंदर हमने सीखा था भारतीय संख्या पद्धति के अंदर बात करें तो भारतीय संख्या पद्धति में हमने क्या सीखा था बच्चों, भारतीय संख्या पद्धति में जो हमने सीखा था कि इस टेबल के तरह हम सबसे पहले एक टेबल डिजाइन करेंगे और इसके अंदर जो नंबर वन पे दाईं तरफ से अगर हम काउंटिंग शुरू करते हैं, हम अक्सर दाईं तरफ से काउंटिंग शुरू करते हैं। अगर आपने संख्याओं को गिनना या लिखना अगर शब्दों में सीखा हो तो आपको ऐसे संख्या दे दी जाती है कोई भी, कोई भी एक संख्या दे दी जाएगी आपको, जैसे दे दिया थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, तो हम इस संख्या को कैसे लिखेंगे शब्दों में? ये हमको अंकों में दी गई संख्या है, तो हम सबसे पहले पढ़ते हैं इकाई, फिर पढ़ते हैं दहाई, फिर पढ़ते हैं सैकड़ा, फिर पढ़ते हैं हजार, फिर पढ़ते हैं दस हजार। इसके बाद में लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़। और आपके सिलेबस में जो टॉपिक है वो टॉपिक यही दिया गया है, एक करोड़ तक की, एक करोड़ तक की संख्याओं के बारे में हमको क्या करना है, अध्ययन करना है, संख्याओं की जानकारी। ये आपका मेन टॉपिक है अकॉर्डिंग टू सिलेबस। तो बच्चों में ऐसे ही पढ़ते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ों। इसके बाद में हम कॉमन लगाते हैं हजार, दस हजार, फिर कॉमा लगाते हैं लाख, दस लाख, फिर कॉमा लगाते हैं करोड़, दस करोड़। ठीक है, इसके बाद में भी अरब, दस अरब, खरब, दस खरब, शंख, आगे भी संख्याएं होती हैं, लेकिन हमको एक करोड़ तक स्टडी करनी है। तो हमने सीखा था जो ये सीखा था, इस संख्या की करते हैं हम नंबरिंग वन टू थ्री। तो अगर इकाई की बात करें तो इकाई एक अंक का होता है, दहाई की बात करें तो दहाई भी आपका एक, एक अंक का होता है, ठीक है। और सैकड़े की बात करें तो सैकड़ा भी आपका एक अंक का होता है, बट मैं नंबरिंग कर रहा हूँ समझने के लिए, ठीक है। इस नंबरिंग का कोई और उद्देश्य नहीं है, ओनली समझने के लिए। इसके बाद में अगर हम हजार की बात करते हैं तो हजार को हम दो भागों में बांटते हैं, आप देख देख पा रहे हो, एक भाग और दो भाग, तो चार पाँच। अगर आपसे हजार देखेगा दो तरीके से दे करके पूछ सकता है। अगर आपको दे दे चार हजार तीन सौ इक्कीस तो हम एक कैसे लिखेंगे, जीरो पाँच को पाँच की जगह हम लिखेंगे जीरो और चार, तो चार हजार चार हजार तीन सौ इक्कीस। अगर हमसे पूछ ले चौवन हजार तीन सौ इक्कीस तो हम कैसे लिखेंगे, चौवन यानी कि दोनों दोनों ब्लॉक में, यानी कि दो भागों में बांट दिया तो दोनों भागों में दोनों हिस्सों में जो संख्या आएगी उसको लिखेंगे चौवन हजार तीन सौ इक्कीस। ऐसे ही लाख, छः, सात, करोड़, आठ, नौ, ठीक है। और नौ के बाद में हम फिर से रिपीट कर देंगे एक से, एक दो तीन चार। अगर इसमें हम देख पा रहे हैं तो क्या देख पा रहे हैं बच्चों कि सबसे मुख्य बात यही है, इकाई इकाई का जो हिस्सा है उसको हमने ओनली ऑन किस में डिवाइड किया है, ओनली ऑन केवल और केवल हमने एक भाग में बांटा है, ठीक है, जो कि आप देख पा रहे हो। अगर हम ढाई के हिस्से की बात करें तो हमने ढाई के हिस्से को ओनली ऑन केवल और केवल किस में बांटा है, एक भाग में बांटा है। अगर हम सैकड़े के हिस्से की बात करें तो सैकड़े के हिस्से को हमने केवल और केवल एक भाग में एक भाग में बांटा है। अगर हम हजार के हिस्से की बात करते हैं तो हमने हजार को क्या किया है बच्चों, हजार को हमने दो भागों में डिवाइड किया, देख पा रहे हो आप, पांच और चार में। अगर लाख की बात करें तो लाख को भी हमने दो हिस्सों में डिवाइड किया, सात और छह में। और करोड़ की बात करें तो करोड़ को भी हमने किस हिस्सों में, दो हिस्सों में डिवाइड किया है। तो अब ये टेबल को आप बनाना सीख गए होंगे। अक्सर मैं बात करूं तो आप कैसे बनाएंगे टेबल। टेबल बनाते समय आप सबसे पहले इकाई, फिर दहाई, फिर सैकड़ा, फिर हजार, फिर लाख, फिर करोड़। और आप क्या करोगे, करोड़ के भी दो भाग कर दोगे, लाख के भी दो भाग कर दोगे, हजार के भी। बाकी सबके क्या करोगे आप, क्या करोगे बच्चों, एक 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 भाग करोगे। क्या आप बना पाओगे इस तरीके से टेबल? बार बार जब भी आपके पास में क्वेश्चन आता है तो आपको ये टेबल बनानी है। अब मैं टेबल के लिए क्यों बोल रहा हूँ, जबकि कुछ बच्चे जो मैथ और साइंस बैकग्राउंड के हैं वो आसानी से कर सकते हैं ऐसे क्वेश्चन, लेकिन दोस्तों मैं जो आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ वो वो ऐसे बच्चों को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ जो आर्ट आर्ट बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं या कॉमर्स बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, जिनका गणित बिल्कुल कमजोर होता है, वो बच्चे समझिएगा, ठीक है। अब ये तो मैंने जल्दी जल्दी में बना दी है, अगर आप सबसे ढंग से देखना चाहें तो ये टेबल देख सकते हैं। तो इसके अंदर हम समझ गए हैं कि इकाई को एक भाग में, ढाई को दो भाग में, सॉरी एक भाग में, सैकड़े को भी एक भाग में। अगर हजार की बात करते हैं तो दो भाग में, लाख की बात करते हैं तो तीन भाग में, सॉरी दो भाग में, और करोड़ की बात करते हैं तो दो भाग में, और अरब को भी दो भाग में और खरब को भी। ये ओनली ऑन किस पद्धति में हम पढ़ेंगे तब, भारतीय संख्या पद्धति में, ठीक है। अगर अगर हम बात करते हैं, ये चीज हम स्टडी कर चुके थे, बट आज की क्लास में हम फिर से डिस्कस कर रहे हैं। आज की क्लास में जो मुख्य रूप से पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में हम किस तरीके से शब्दों में अगर कोई संख्या दी गई है तो उसको अंकों में कैसे बदलते हैं, और अंकों में कोई संख्या दी गई है तो उसको शब्दों में कैसे बदलते हैं। मुख्य टॉपिक वो है, बट एक बार रिवाइज देख लीजिएगा, रिवीजन देख लीजिएगा। तो आइएगा चलते हैं हम। हमने स्टडी किया था संख्या पद्धति को। तो संख्या पद्धति मुख्य रूप से आप देख पा रहे हैं तीन भागों में विभक्त किए मैंने, भारतीय संख्या पद्धति, और दूसरी है आपकी अंग्रेजी या अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति, और तीसरी है जो आपकी रोमन संख्या पद्धति। रोमन संख्या पद्धति आपके सिलेबस में नहीं है। भारतीय संख्या पद्धति और अंग्रेजी संख्या पद्धति के बारे में हम स्टडी करेंगे। अब भारतीय संख्या पद्धति के बारे में हम हमारे पार्ट फर्स्ट में पढ़ चुके हैं। हम संख्या पद्धति नंबर सिस्टम के अंदर एक करोड़ तक की संख्याओं का जो पार्ट नंबर फर्स्ट था उसके अंदर हम स्टडी कर चुके हैं। जो बच्चे आज की क्लास में नए जुड़े हुए एक बार पार्ट फर्स्ट को जाकर के जरूर देखें दोस्तों, ठीक है। तो आइएगा हम स्टार्ट करते हैं भारतीय संख्या पद्धति। अब देखिएगा भारतीय संख्या पद्धति वो पद्धति होती है जिसके अंदर आपको जिसके अंदर आपको संख्याएं देखने को मिलती हैं जो हमारे व्यवहारिक लाइफ में हम देखते हैं। जैसे कि अगर हम रुपयों की बात करें, पैसों की बात करें, किसी वस्तुओं की बात करें, तो इन तरह की जो ऑब्जेक्ट होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं, इन सबको काउंटिंग के लिए जो संख्या काम में लेते हैं वही संख्या वही संख्या हमारी भारतीय संख्या पद्धति में इस तरीके से लिखी जाती है, zero one two three four five six, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, इन्फिनिटी तक की जितनी भी संख्याएं होती हैं वो सभी संख्या हमारी भारतीय संख्या पद्धति के अंदर आती हैं, और इनको इन संख्याओं को हम हिंदी अरेबिक नंबर्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ आपके क्लियर हो गई होगी। अब हम बात करते हैं नंबरों को किस तरीके से, किस तरीके से लिखा जाता है। तो देखिएगा, सबसे पहला अगर हम क्वेश्चन लें तो शब्दों में लिखित संख्याओं को अंकों में लिखिए। तो बच्चों मेरे साथ में आप भी सॉल्व करते चलिए और कमेंट में, कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिएगा। हमारा पहला क्वेश्चन है पंद्रह लाख छः हजार दो सौ चार। कितना है बच्चों? पंद्रह लाख छः हजार दो सौ चार। तो देखिएगा कैसे लिखते हैं। तो इसको लिखना बहुत इजी है। तो हम चलते हैं टेबल की ओर। तो सबसे पहले हमको दिया गया क्वेश्चन में क्या दिया गया बच्चों? पंद्रह लाख। ध्यान से देखिएगा क्या दिया हुआ है, पंद्रह लाख। तो हम लिखेंगे टेबल में, लाख वाले ब्लॉक में जाएंगे, ये रहा हमारा लाख वाला ब्लॉक, और हम लिख देंगे पंद्रह लाख। फिर हम चलते हैं आगे, उसके बाद में हमको दिया है बच्चों छह हजार। क्या दिया है? छह हजार। तो अब चलते हैं हम टेबल में। अब टेबल में देखिएगा हजार के दो सेक्शन है, हमको ओनली छह दिया है। अगर हमको दो डिजिट में देता, जैसे सोलह देता, छब्बीस देता, छत्तीस देता, तो हम दोनों डिजिट में लिख देते, ठीक है। बट हमको ओनली ऑन छह हजार दिया है, तो हम क्या लिखेंगे? जीरो और छह लिखेंगे। क्लियर। इसके बाद में हमको क्या दिया है? दो सौ चार। तो और दो सौ चार को लिखना तो इजी है, यहाँ तक की संख्या तो सबसे आती है, दो जीरो चार, दो सौ चार ऐसे ही लिखते हैं। तो जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा बच्चों, अगर सॉल्व करें हम इसको तो कैसे लिखेंगे? पंद्रह जीरो छः दो सौ चार। क्या समझ पाए? देखिएगा सेम नंबर लिख दिया मैंने, पंद्रह जीरो छः दो सौ चार। तो आप बिल्कुल समझ गए होंगे कि किस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। तो समझ में आ गया आपके। हमको क्वेश्चन दिया था, वो क्या दिया था? पंद्रह लाख, तो हमने लिखा पंद्रह जीरो छः हजार चार सौ छः हजार, कितना दिया था बच्चों क्वेश्चन? दो सौ चार, सॉरी दो सौ चार, दो सौ चार। तो हमारा बिल्कुल राइट आंसर आ गया आपका। अब देखिएगा हम ऐसे भी चेक कर सकते हैं, इसको क्रॉस चेक कैसे करेंगे? इकाई, ढाई, सैकड़ा, फिर कॉमा, हजार। तो हजार हमारे पास में क्या है? ओनली ऑन छः है। बच्चा अक्सर यहीं पर गलती करता है, इस जीरो को लिखना भूल जाता है, इस जीरो को लिखना भूल जाता है और जल्दी जल्दी में वो ऑप्शन को क्या टिक कराता है, पंद्रह लाख छः हजार दो सौ चार, जबकि ये बिल्कुल आपका गलत होता है बच्चों, आपका राइट होगा ये वाला। तो हमारा आंसर हो जाएगा पंद्रह लाख छः हजार दो सौ चार राइट। एक क्वेश्चन और लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ये रहा आपके सामने, पाँच करोड़ पच्चीस लाख बारह। लिखिएगा बच्चा, कमेंट बॉक्स में आप आंसर दीजिएगा फटाफट जल्दी से जल्दी। मैं इनको रिवाइज करवा रहा हूं आपको, मैं फर्स्ट क्लास के अंदर ये डिटेल में पढ़ा चुका हूं, ओनली ऑन आज की क्लास में आप अपने आप को परखिएगा। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे देखिएगा। सबसे पहले हम टेबल डिजाइन करेंगे। टेबल डिजाइन करने के बाद में आप देख पा रहे होंगे तो आपको दिखाई दे रहा होगा हमारा जो क्वेश्चन था वो क्या था, पाँच करोड़ पच्चीस लाख, क्या था क्वेश्चन, पाँच करोड़, लिख लीजिएगा पेपर में, पाँच करोड़ पच्चीस लाख और बारह। हम किस तरीके से लिखेंगे तो देखते हैं। तो हम जाएंगे करोड़ वाले ब्लॉक में, देखिएगा इस टेबल का करोड़ वाला ब्लॉक ये रहा। हमको कितना लिखना है करोड़ वाले ब्लॉक में, हमको क्या लिखना है बच्चों, पाँच करोड़। तो हम क्या लिखेंगे, जीरो पाँच, ये हो गया हमारा करोड़। अब हमको कितना दिया है, पच्चीस लाख। अब हम आते हैं लाख वाले ब्लॉक में, लाख वाले सेक्शन में आएंगे तो हम लिखेंगे पच्चीस। इसके बाद में हमको कोई हजार वाला भी दिया है क्या, तो बच्चों हमको डायरेक्ट पच्चीस लाख के बाद में बारह दिया है, तो बारह आप जानते हो, बारह आप आसानी से लिख सकते हो। अब ना तो हमको हजार दिया तो हम क्या लिखेंगे बच्चों, जीरो, ना हमको सैकड़ा दिया तो लिखेंगे जीरो। और इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा पाँच लाख का मतलब है जीरो पाँच लाख पाँच सॉरी पाँच करोड़ पच्चीस लाख, ठीक है, हजार हमारे पास नहीं है, सौ भी हमारे पास नहीं है और बारह, ये होगा बच्चा राइट आंसर। अब कुछ बच्चे क्या कर देते हैं, गलती कर देते हैं, पाँच लाख पच्चीस हजार और एक जीरो लगाएंगे या दो जीरो लगा करके बारह लिख देंगे, जो भी गलत है। कुछ लोग क्या लिखेंगे, पाँच करोड़ पच्चीस लाख और जीरो और बारह लिख देंगे, ये भी गलत है। आपका राइट आंसर होगा बच्चा ये वाला। अब इसके लिए आपको जरूरी है ये वाला मेथड जरूर आना चाहिए, तो आप से एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा अगर आप मेरे अकॉर्डिंग समझाए गए अनुसार दिए गए क्वेश्चन को सॉल्व करोगे इस टेबल की मदद से, तो आपसे एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। हम अभी भारतीय पद्धति पर ही डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसके बाद में जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे अंग्रेजी या अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। तीसरा क्वेश्चन है आपका बारह करोड़ पाँच लाख पाँच हजार दो सौ एक। अब इसको आप किस तरीके से लिखे हुए, तो जिन बच्चों से आता है वो तो इसको डायरेक्ट लिख देंगे। कैसे लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे दो सौ एक, पाँच हजार को हम लिखेंगे जीरो पाँच, पाँच लाख को हम लिखेंगे जीरो पाँच और बारह करोड़ को हम लिखेंगे बारह। अगर आप चेक करोगे तो कैसे, इकाई ढाई सैकड़ों, हजार दस हजार, लाख दस लाख, करोड़ दस करोड़, तो हमारा बारह करोड़ पाँच लाख पाँच हजार दो सौ एक। अब अगर बच्चा जिन बच्चों को समझ में नहीं आया कि किस तरीके से लिख दिया, वो समझिएगा इस टेबल की मदद से। तो टेबल की मदद से हम कैसे लिख पाएंगे, तो हम हर हमको सबसे पहले दिया क्या क्या है, करोड़, तो हमको दिया बारह करोड़, तो हम जाएंगे करोड़ वाले करोड़ वाले ब्लॉक में जाएंगे बच्चों। करोड़ वाला पार्ट हमारा ये रहा इस टेबल में, तो हमको क्या दिया है, बारह करोड़, तो हम क्या लिख लेंगे, बारह। दूसरा पार्ट हमको दिया गया है, वो दिया गया है आपको कितने का, लाख का, पांच लाख। तो पांच लाख का दिया गया है तो हम कौन से ब्लॉक में जाएंगे, लाख वाले में। और हम क्या लिखेंगे बच्चा, पांच लाख दिया है तो हम लिखेंगे जीरो पाँच। इसके बाद में हमको दिया है हजार, तो हजार के भी हमारे पास में दो हिस्से हैं, तो हमको एक ही दिया है, क्या दिया है, पांच, तो यहाँ भी क्या लिखेंगे हम, जीरो पाँच। और लास्ट में हमको दिया है दो सौ एक, तो हम लिखेंगे सैकड़ा दो, जीरो ढाई और एक। तो आप क्या चेक कर पा रहे हो, हमारे पास में जो आंसर आएगा बारह जीरो पाँच जीरो पाँच दो सौ एक, और जो हमारा आंसर पहले आया था बारह जीरो पाँच जीरो पाँच दो सौ एक, क्या ये दोनों आंसर मैच कर रहे हैं क्या? तो जी हाँ, ये बिल्कुल दोनों आंसर मैच कर रहे हैं। अगर आपको समझ में आ गया है दोनों मेथड तो आप आसानी से इस तरीके से क्वेश्चन कर पाओगे। अभी जो हमने पढ़ा था वो पढ़ा था अगर कोई संख्या भारतीय पद्धति में अंकों में दी जा सॉरी शब्दों में दी जाती है तो उसको अंकों में किस तरीके से लिखते हैं। अब आइएगा हम इसका विपरीत क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। इसके अंदर क्या होगा, आपको अंकों में संख्या दी जाएगी, अंकों में संख्या दे करके क्या पूछेगा वो एग्जामिनर आपका शब्दों में लिखवाएगा। तो आप किस तरीके से लिखोगे, तो करिएगा इस क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन आपके डिस्प्ले डिस्प्ले पर आपके सामने है, सॉल्यूशन बताइएगा इसका कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों एक तो आपका जनरल मेथड है जो आप बचपन से सीखते आए हो, आप तीसरी चौथी पांचवी छठी क्लास में। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारी संख्या ये फाइव सेवन थ्री एट वन, तो हम काउंट करेंगे इकाई, ढाई, सैकड़ा, कॉमा फिर हजार और दस हजार। तो हमारे पास में दस हजार में आ जाएगा आपका सत्तावन, तो हम क्या लिखेंगे, सत्तावन हजार तीन सौ और इक्यासी, ये होगा बच्चों हमारा राइट आंसर। अब जिन बच्चों को कंफ्यूजन है वो बच्चे समझिएगा। अब हम बच्चों को समझेंगे टेबल से। हमारे पास में जो क्वेश्चन है सत्तावन तीन सौ इक्यासी, तो हमारा देखेगा ये रही हमारी टेबल, हमारे पास में क्वेश्चन है सत्तावन तीन सौ इक्यासी। तो बच्चों कुछ नहीं करना आपको, इसको दाईं ओर से, इसको दाईं ओर से यानी कि पीछे से, पीछे की ओर से, या मैं बोलूं तो दाईं ओर से, तो टेबल का दाईं ओर क्या हो जाएगा, इधर से ही, यानी कि राइट हैंड साइड से। एज इट इज लिख दीजिएगा, जैसे संख्या दे रखी है आपको वैसे की वैसे, one eight seven three five. और अब देखिएगा, आप देख पा रहे हैं फाइव और थ्री आपको कहां पे मिल रहा है, हजार में। तो आप क्या लिख दोगे, तिरपन, सॉरी अपन को क्या लिखना है, शब्दों में लिखना है बच्चों इसको, तो हम आंसर लिखेंगे तिरपन हजार, ये होगा हमारा आंसर। क्या होगा बच्चों इसका, सॉरी सत, ये संख्या सत, अपनी जो क्वेश्चन था ना बच्चों वो सत्तावन था, सत्तावन हजार तीन सौ इक्यासी था। बट अब इसको को आप क्वेश्चन मान लीजिए, नया क्वेश्चन मान के, तो अब इसका आंसर हो जाएगा जो हो जाएगा, लिख लीजिएगा, इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तिरपन हजार सात सौ और इक्यासी, ये हो जाएगा बच्चों हमारा राइट आंसर। अब जिन बच्चों को समझ में नहीं आया है क्वेश्चन वो दूसरा क्वेश्चन देखेगा। एक संख्या लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर टू, ये भी अंकों में दी, अंकों में एक संख्या लेते हैं हम। अब बच्चों ये संख्या एक अंकों में दी गई है आपको, अब इसको आप लिख करके बताइए किसमें, शब्दों में। दी गई संख्या को किसमें लिखना है हमको, शब्दों में लिखना है, तो लिखिएगा। तो इसका बच्चों अगर हम सॉल्यूशन जनरल मेथड से करें तो इकाई, ढाई, सैकड़ों, ठीक है, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा पच्चीस करोड़ तीन लाख पाँच हजार तीन सौ और इक्कीस। क्या हो जाएगा बच्चों, पच्चीस करोड़ तीन लाख पाँच हजार तीन सौ इक्कीस। अब अगर जिन स्टूडेंट को प्रॉब्लम आई सर ये कैसे हुआ वो समझिएगा। हमारी संख्या है पच्चीस जीरो तीन जीरो पाँच तीन सौ इक्कीस, पच्चीस जीरो तीन जीरो पाँच तीन सौ इक्कीस, जीरो पाँच तीन सौ इक्कीस। तो बच्चों आपको क्या करना है, इस संख्या को as it is right hand side से, राइट हैंड साइड से आपको इस टेबल में एज इट इज लिख देना है। One two three five zero three zero five two. अब इसको कैसे अपन कन्वर्ट करेंगे शब्दों में वो देखिएगा। तो हम शब्दों में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले देखेंगे करोड़ वाला ब्लॉक, ठीक है। तो हमारे पास में क्या है, ट्वेंटी फाइव, तो हमारे पास में हो जाएगा पच्चीस करोड़, पच्चीस करोड़। उसके बाद में हम देखेंगे किसका, लाख वाला ब्लॉक, तो जीरो तीन, तो इसका हो जाएगा बच्चों तीन लाख, फिर हम टेबल में देखेंगे बच्चों यहाँ पर हजार वाला ब्लॉक, तो जीरो पाँच है हमारे पास में, तो क्या हो जाएगा पाँच हजार और तीन सौ इक्कीस, इसको तो बच्चा बच्चा जानता ही है, तो क्या लिख देंगे हम तीन सौ इक्कीस। क्या आप समझ पाए? तो मैं एक्सपेक्ट करता हूं, आपसे आशा करता हूं अब तक आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, फिर भी हम एक क्वेश्चन और लेते हैं, देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जीरो पाँच जीरो सेवन जीरो जीरो टू। इसको आप शब्दों में कन्वर्ट करके लिखिए, शब्दों में लिखिए भारतीय पद्धति से, शब्दों में लिखिए भारतीय, भारतीय संख्या पद्धति से। तो कैसे लिखोगे? तो जनरल मेथड जिन स्टूडेंट को समझ में आ गया वो तो लिखेंगे इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख। तो ये हो जाएगा आपका पांच लाख, सॉरी शब्दों में लिखना था बच्चों अपन को, तो अपन लिखेंगे क्या लिखेंगे पांच लाख सात हजार ओनली ऑन लिखा लिखेंगे दो। यही होगा बच्चों आपका राइट आंसर। अब जिन बच्चों को समझ में नहीं आया वो देखिएगा, वो बच्चे टेबल से करेंगे। तो टेबल से हमारे पास में जो दी गई संख्या है बच्चों वो हमारा क्वेश्चन है जीरो पाँच जीरो सात जीरो जीरो दो। तो आपको कुछ नहीं करना, राइट हैंड साइड से इस टेबल में एज इट इज लिख देना है। तो two zero zero seven zero five zero. अब हमको क्या देखना है, लाख वाड़ी में कितनी संख्या लिखी हुई है। तो लाख वाले ब्लॉक में आप देख पा रहे हो ओनली ऑन क्या लिखा हुआ है पांच, तो हम लिखेंगे पांच लाख। इसके बाद में आप हजार वाले ब्लॉक में देखिएगा क्या लिखा हुआ है। अब हजार वाला ब्लॉक दो संख्याओं से मिलकर के बना है, इसलिए अपन जीरो सात को एक ही बार काउंट करेंगे। क्या लिखेंगे सात हजार, और दोस्तों सैकड़े में भी जीरो है, ठीक है, और ढाई भी एक एक ब्लॉक से बना हुआ है, तो ढाई में भी जीरो है, ओनली आपके पास में इकाई का अंक है, तो हम क्या लिख देंगे फाइनली दो। तो संख्या आ जाएगी पांच लाख सात हजार दो। और बच्चों यही हमारा राइट आंसर था, पांच लाख सात हजार दो। तो अब तो आप आसानी से कर पा रहे होंगे। तो बच्चों इस क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा आप कमेंट बॉक्स में, सॉल्यूशन दीजिएगा इसका फटाफट। तो बच्चों आप किस तरीके से दे पाएंगे, तो जनरल मेथड वाले देखिएगा इकाई, ढाई, सैकड़ा, इसके बाद कोमा हजार, दस हजार, इसके बाद कोमा लाख, दस लाख। तो इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा पैंतालीस लाख, पैंतालीस लाख सात हजार तीन सौ और बारह। क्या बच्चा यही होगा क्या? तो जिन भी बच्चों का ये आंसर आया है उनका सही है। अब जिन बच्चों को समझने में कठिनाई है वो देखेगा, तो बच्चों आपको कुछ नहीं करना, देखिएगा मैं टेबल को यहीं पे बनाता हूँ इस बार। तो आप देखिएगा सबसे पहले हमको क्या लिखना है, इकाई, फिर लिखना है हमको दहाई, फिर लिखना है हमको सैकड़ा, फिर हमको लिखना है हजार, फिर हमको लिखना है लाख, फिर हमको लिखना है करोड़। ये चीज क्या आप सब लिख लोगे क्या? और इसको आपको एक एक भाग कर देने हैं सबके, सबके आप पहले कीजिएगा एक एक भाग। अब आपको क्या, मैंने क्या समझाया, मैंने आपको समझाया था कि आपका इकाई का जो अंक होता है वो अकेला होता है, दहाई का अंक होता है वो भी अकेला होता है, सैकड़े का अंक होता है वो भी अकेला होता है। बट भारतीय संख्या पद्धति के अंदर जो हजार का अंक होता है उसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। वो एक होता है ओनली वंस का मल्टीप्लाई और दूसरा होता है टेंस का मल्टीप्लाई। यानी कि एक अंक जीरो से लेके नौ तक की संख्या आती है तो हम लिखते हैं एक, और अगर दस के बाद से लेके निन्यानवे तक की संख्या आती है तो हम उसको लिखते हैं दो डिजिट में। इसलिए इसके हम क्या कर देते हैं, दो हिस्से। ऐसे ही हम लाख के हिस्से कर देंगे, ऐसे ही हम करोड़ के हिस्से कर देंगे। अब हमको कुछ नहीं करना, दी गई संख्या को, दी गई संख्या को दाईं तरफ से, दाईं ओर से हम यों की यों इस टेबल में अरेंज कर देंगे। तो two one three seven zero five four लिख दिया क्या बच्चों। अब हम देखेंगे कि किस ब्लॉक में कौन सी संख्या है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो लाख वाले ब्लॉक में आपको क्या है, पैंतालीस मिल रहा है, तो हमने लिख दिया बच्चों पैंतालीस लाख। हजार वाले ब्लॉक में आप देख पा रहे हो आपको जीरो सात मिल रहा है, तो बच्चों हमने हजार वाले ब्लॉक में लिख दिया सात हजार। और इसको तो आपका बच्चा बच्चा जानता है, सैकड़ा ढाई इकाई, तो ये कहलाता है आपका तीन सौ बारह, तो हमने लिख दिया बच्चों तीन सौ बारह। इस तरीके से हम अगर आपको संक-, संख्या दी गई भारतीय पद्धति के अंदर शब्दों में दी जाए तो हम उसको आसानी से अंकों में कन्वर्ट कर लेंगे, और अगर आपको अंकों में संख्या देकर के शब्दों में पूछे तो हम आसानी से बदल पाएंगे। ठीक है बच्चे, तो आपको सबको ये चीज समझ में आ गई होगी आसानी से। अब आप देखिएगा, अब हम पढ़ेंगे, अब जो स्टडी करेंगे वो नेक्स्ट मेन टॉपिक है आपका आज का। इसके अंदर हम स्टडी करेंगे बच्चों, वो करेंगे आज की क्लास में हम स्टडी कि अंग्रेजी पद्धति में, अंग्रेजी पद्धति या अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति क्या होती है। तो बच्चों अगर बात करें हम इसके अंदर संख्याओं की, तो अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में भी जो आपकी संख्याएं होती हैं वो सेम यही होती हैं, one two three four dash dash so on. यानी कि हिंदी और जो अरबी पद्धति, अरबी संख्या है, इन दोनों के मिश्रण से जो संख्याओं का जन्म हुआ वो संख्या ही आपकी क्या कहलाती है, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति की संख्या कहलाती है। बट इनको बोलने का, इनको अगर हम हिंदी में बोलें, देखिएगा अगर इनको हम गणित के अंदर लिखते हैं तो गणित के अंदर लिखने का जो तरीका है वो तो सेम भारतीय संख्या पद्धति की तरह ही है, भारतीय संख्या पद्धति के समान। यानी कि गणित बोले तो हम इनको अगर अंकों में लिखने की बात करें तो अंकों में जो लिखने का इनका तरीका है वो तो भारतीय संख्या पद्धति के समान है। बट इनको अगर हम हिंदी में बात करें, यानी कि इंग्लिश या हिंदी, या तो इंग्लिश में लिखेंगे या बच्चों हिंदी में लिखेंगे। अब अगर इनको हम शब्दों में लिखने की बात करें, अब वो लैंग्वेज चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे हम इंग्लिश यूज करते हैं तो इंग्लिश में। तो दोस्तों जो शब्दों में लिखने का तरीका है ना वो इसका क्या है, बिल्कुल अलग है। अब अलग कैसे है वो समझिएगा आप, अलग कैसे है वो समझिएगा। एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन दे करके आपको पूछ सकता है, देखिएगा अलग इसलिए है, अगर आप अगर आप टे, पहले टेबल को समझे तो देखिएगा इसमें अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में हम क्या करते हैं, शब्दों में जब लिखने की बात आती है संख्याओं को तो हम इस टेबल के अनुसार लिखेंगे। अब बच्चों आप जो ये ऊपर का हिस्सा है ना, ये ओनली भारतीय संख्या पद्धति के लिए था, भारतीय संख्या पद्धति के लिए। तो हम ये क्वेश्चन सारे कर चुके, अब हम पढ़ने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति। तो दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा, अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में बस माइनर चेंजेज है, थोड़ा सा चेंजेज है। वो क्या है आप देखिएगा। थोड़ा सा चेंजेज जो होने वाला है वो बच्चों ये होगा, इसके अंदर भी जो इकाई यानी कि वंश होते हैं वो एक ही होते हैं। ढाई की बात करें टेंस होते हैं वो भी एक ही होते हैं। अगर सैकड़े की बात करें हंड्रेड्स का ब्लॉक होता है वो भी एक होता है। बट अगर हम हजार की बात करते हैं, जिसको हम थाउजेंड बोलते हैं, उनके ब्लॉकों की बात करें तो बच्चों जो इस उसके ब्लॉक होते हैं ना वो तीन होते हैं, समझ गए। ऐसे ही अगर अगर अब इसमें हजार के बाद में, जैसे भारतीय संख्या पद्धति के अंदर हम क्या पढ़ रहे थे, हजार के बाद में क्या आता था हमारा लाख, लेकिन अंग्रेजी संख्या पद्धति की बात करें तो हजार के बाद में जो हमारा संख्या को लिखने का जो फॉर्मेट होगा शब्दों में वो होगा बच्चों मिलियन, और मिलियन के भी आपके तीन हिस्से होंगे, समझ गए? अब जैसे भारतीय संख्या पद्धति में हम हजार के बाद में लाख पढ़ रहे थे संख्याओं को लाख के रूप में, जैसे इकाई, ढाई, सैकड़ा, यहाँ तक सेम था, और हजार, दस हजार, उसके बाद में लाख, दस लाख, उसके बाद में करोड़, दस करोड़, ऐसे पढ़ रहे थे। ये भारतीय संख्या पद्धति में था। लेकिन अगर हम अब अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति की बात करें तो यहाँ पर बच्चों ऐसे नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पर इकाई, ढाई, सैकड़ा तक तो हम सेम पढ़ेंगे जैसे भारतीय संख्या पद्धति में था, लेकिन हजार के बाद में हम कैसे पढ़ेंगे, यहाँ पर आप अगर देख पा रहे हो तो यहाँ पर हजार के बाद में तीन डिजिट होंगी, तो तीन डिजिट जब भी होती हैं, तीन डिजिट जब भी होती है तो सौ की काउंटिंग रिपीट होती है। जैसे बोलने का तरीका, अगर मैं यहाँ से यहाँ पे बोलूँ हजार की संख्या है तो आप देख पाओगे छह सौ, छह सौ चौवन हजार, क्या मैं बोल सकता हूँ? बिल्कुल जी हाँ, मैं बोल सकता हूँ छह सौ चौवन हजार। तो छह सौ यहाँ पे देखिएगा फिर से रिपीट हो गया सौ, जबकि भारतीय संख्या पद्धति में ओनली जो सौ बोल रहे थे हम यहीं पे बोल रहे थे, सैकड़े की जो टर्म थी वहीं पर सौ बोल रहे थे, सैकड़े को ही हम क्या बोल रहे थे बच्चों सौ, लेकिन यहाँ पर हम बार बार सौ बोलेंगे। जैसे हजार वाली टर्म में भी हम बोल सकते हैं छह सौ चौवन हजार तीन सौ इक्कीस रुपये, ठीक है। या ऐसे बोलना चाहे मिलियन में तो हम बोल सकते हैं नौ सौ सत्तासी मिलियन छह सौ चौवन हजार तीन सौ इक्यासी रुपये, ठीक है बच्चों। इसी तरीके से मिलियन से जो अगली बड़ी, जैसे कि हजार के बाद में हमारे पास भारतीय संख्या पद्धति में लाख था, लाख के बाद करोड़ था, ऐसे ही अंग्रेजी संख्या पद्धति में हजार के बाद में क्या होता है बच्चों, मिलियन होता है, आपको ध्यान रखना है। मिलियन के बाद में होता है वो होती है डिजिट बिलियन। बिलियन को भी दोस्तों तीन भागों में हम बांटते हैं, फिर से वन टू थ्री, और इसके बाद में बिलियन से भी जो बड़ी यूनिट होगी वो होगी बच्चों ट्रिलियन, इसको भी हम फिर से तीन भागों में बांटते हैं और ऐसे सो ऑन, ठीक है। तो आपको ये चीज तो बच्चों समझ में आ गई होगी कि अंग्रेजी संख्या पद्धति में शब्दों में लिखने का जो प्रोसेस है कुछ अलग तरीके का होता है। अब वो क्या होता है तो आपको याद होना हो जाना चाहिए कि इसमें हम हजार को तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं। हजार के बाद में जो संख्या लिखते हैं उनको हम मिलियन के नाम से जानेंगे, मिलियन के बाद की जो संख्याएं होंगी उनको हम बिलियन के नाम से जानेंगे, बिलियन के बाद की जो संख्याएं होंगी उनको बच्चों हम ट्रिलियन के नाम से जानेंगे, और प्रत्येक को तीन हिस्सों में डिवाइड करेंगे, ठीक है। अब दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, इन कॉन्सेप्ट को एग्जामिनर डायरेक्ट भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। कॉन्सेप्ट क्या है, इनको आप दोस्तों साथ के साथ लिख लीजिएगा नोट लगा के, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, कोई नहीं बताएगा दोस्तों, ये चीजें कंफ्यूजन भरी है, बट अगर इसको आपको समझना है तो आज की दुनिया में आकर के देखिएगा आप। आप अक्सर दोस्तों यूट्यूब पर जब भी देखते हो तो कुछ स्टूडेंट जो काफी समझदार हैं वो लोग क्या देखते हैं, किसी वीडियो के कोई भी वीडियो है आप उसको क्या चीज़ से एनालिसिस करते हो कि उसके लाइक कितने हैं, ठीक है, उसके व्यू कितने हैं, ठीक है, और उस चैनल के सब्सक्राइबर कितने हैं। इन चीज़ों को आप पहले ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म डिजिटली आप एजुकेट जो क्लासेज ले पा रहे हो वहाँ पर तीन पैरामीटर, तीन फैक्टर आप चेक करते हो। अगर किसी वीडियो के लाइक अच्छे हैं, व्यू ज़्यादा हैं, कमेंट ज़्यादा हैं, सब्सक्राइबर उस चैनल के ज़्यादा हैं, तो आप मान के चलते हो कि उस चैनल पे जो मटेरियल आपको अवेलेबल करवाया जा रहा है वो सटीक है। ठीक है, ये चीज़ मैं भी आपको बोलूंगा कि वो चैनल बिल्कुल दृढ़ निश्चय के साथ में आपको प्रिपरेशन करवा रहा है। ठीक है, अब दोस्तों आपने अगर देखा हो तो ये अक्सर आपने देखा होगा वन के, वन पॉइंट वन के, इस तरीके से आपने लाइक को, को देखा होगा अक्सर। व्यूज की अगर बात करें तो आपने अक्सर देखा होगा टेन के, वन एम, टेन एम, क्या इस तरीके से आपने देखा है लिखा हुआ? अगर हम यूट्यूब पर ही सब्सक्राइबर्स की बात करते हैं तो आपने किसी किसी चैनल के जो सब्सक्राइबर देखे होंगे, मैं चैनलों का नाम तो नहीं लूंगा, बट आपने देखा होगा स्टार्टिंग जो होती है उनकी एक से ही होती है बच्चों, फिर वो जाती है वन के तक, फिर जाती है टेन के तक, उसके बाद में आपने अक्सर देखा हो तो वन एम तक आपने देखा होगा, टेन एम भी देखा होगा। ठीक है, उसके बाद में अगर आप अपन बात करें तो वन बी भी देखा होगा, टेन बी भी देखा होगा, वन टी भी देखा होगा, टेन टी भी देखा होगा। बट वर्तमान में अगर बच्चों आप देखोगे तो इंडिया के अंदर जो यूट्यूब है, अभी वर्तमान में यूट्यूब का अपडेट आ गया है, अगर आप देखोगे तो बच्चों आपको यही चीज लिखी मिलेगी, के तो फिर भी मिल जाएगा, बट के के बाद में आपको हजार, करोड़, करोड़, सी ओ आर ई आर लिखा मिलेगा। ठीक है, तो दोस्तों पॉलिसी चेंज हो चुकी है यूट्यूब की, अभी ये एम और टेन एम इस तरह के जो कॉन्सेप्ट हुआ करते थे, ये आज से चार पांच महीने पहले जो यूट्यूब पर व्यूज वगैरह हुआ करते थे उनको रिप्रेजेंट करने का एक तरीका था। तो दोस्तों आपको ये चीज पता होनी चाहिए। इसके अलावा अक्सर अपन बात करें तो आपने अक्सर गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट जब भी बजट, बजट अलाउंस करती है या बजट की कोई भी घोषणा करती है, या कोई भी आपने देखा हो तो बजट के अंदर कोई भी टेंडर या किसी भी कार्य की, कार्य के बारे में घोषणा करती है, या किसी भी पर्टिकुलर अगर डिपार्टमेंट के, डिपार्टमेंट के लिए बजट प्रेषित करती है, तो आपने अक्सर सुना होगा, न्यूज़पेपर की हेडलाइंस दे, देखी होंगी, इस तरीके से देखी होंगी कि एक हजार करोड़ एजुकेशन डिपार्टमेंट को बजट की घोषणा करी। ठीक है, इस तरीके से आपने सुना होगा एक हजार करोड़। इसके अलावा आपने सुना होगा बीस बिलियन डॉलर, ऐसे सुना होगा टेन मिलियन डॉलर, इस तरीके से सुना होगा। तो दोस्तों जो ये चीज मैं बता रहा हूं ना आपको, ये अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में संख्याओं को लिखने का तरीका होता है, ठीक है। इसके अलावा और भी अगर अपन बात करें, इसके अलावा और भी अगर अपन बात करते हैं बच्चों, तो आपने आपने कोई भी बजट की घोषणा होती है, ठीक है, या अगर अपन अपनी भारत देश की जनसंख्या की बात करें तो क्या बोलते हैं, 1.25 करोड़। क्या बोलते हैं दोस्तों, 1.25 करोड़। आपने सुना होगा 1.25 करोड़, ठीक है। ऐसे ही अगर अपन बात करें तो किसी भी YouTube चैनल पर सब्सक्राइबर्स की बात करते हैं तो आपने सुना होगा 9 मिलियन, ठीक है, या 11 मिलियन। एम डिनोट करता है मिलियन को, एम डिनोट करता है आपका मिलियन को, बी डिनोट करता है आपका बिलियन को, और टी डिनोट करता है आपका ट्रिलियन को। अब एक्चुअली में हम स्टडी करते हैं कि एक्चुअली में ये होते क्या हैं। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं तो आप अगर टेबल के बारे में हम देखें, इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार। अगर हम हजार की बात करते हैं तो हजार को तीन भागों में डिवाइड करते हैं। इसके बाद में बच्चों आपका आता है मिलियन, मिलियन को भी तीन भागों में डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो अगर अपन बात करते हैं कि एक मिलियन, एक मिलियन किसके बरोबर होता है, एक मिलियन किसके बरोबर होता है, तो बच्चों देखिएगा, अगर मैं मिलियन में यहां पर लिखूंगा एक, तो बच्चों हजार में तीन जीरो, सैकड़े की एक जीरो, ढाई की एक जीरो, इकाई की एक जीरो। तो बच्चों आपका जो एक मिलियन होता है वो किसके बराबर होता है, ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा आप, वो बच्चों बराबर होता है एक मिलियन आपका, जो कि अंग्रेजी पद्धति में होता है, ये हिंदी पद्धति के या भारतीय पद्धति के किसके बरोबर होता है, इकाई, ढाई, सैकड़ों, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, टेन लाख के बरोबर होता है। तो बच्चों ये बेसिक सी चीज है, ये आपको लगभग लगभग बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको आज पहली बार मालूम हो रही होगी। क्लियर। अगर हम बात करते हैं दस मिलियन की, तो जो आपका ये टेन मिलियन सुनते हो ना, टेन मिलियन का मतलब है उस चैनल पर, उस चैनल पर, उस चैनल पर टेन गुणा टेन लाख, यानी कि बच्चों आपको सौ लाख बंदे जुड़े हुए हैं, और सौ लाख को हम क्या बोल सकते हैं बच्चों, एक करोड़, एक करोड़। तो बच्चों क्या आप समझ पाए कि टेन मिलियन, टेन मिलियन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है आपका?
जिन बच्चों को अगर आज पहली बार ये चीजें समझ में आ रही हो तो वो कमेंट बॉक्स में एक बार एक बार लिखें कि सर पहली बार आपसे हम समझ पाए हैं ये चीजें। तो बच्चों ध्यान रखिएगा, टेन मिलियन, टेन मिलियन किसके बरोबर होता है? एक करोड़ के बरोबर होता है, एक करोड़ के। या अगर हम बात कर लें तो किसके बरोबर होता है? सौ लाख के बरोबर होता है। क्या आप समझ गए? अब अगर दोस्तों आपसे पूछ ले कि one, one billion, one billion, one billion किसके बरोबर होगा, तो दोस्तों समझिएगा उसी टेबल से इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, हजार के हम कितने हिस्से करते हैं बच्चों? तीन। हजार के बाद में बच्चों अपना आता है मिलियन। ये अंग्रेजी पद्धति की बात कर रहा हूं मैं, अंग्रेजी पद्धति के भी कितने हिस्से करते हैं हम? तीन। इसके बाद में बच्चों क्या आता है? बिलियन। और हम बिलियन के भी क्या करेंगे बच्चों? तीन हिस्से। समझ पाए? अब एक बिलियन पूछा है आपसे, एक बिलियन पूछा है तो दोस्तों जीरो जीरो वन और बाकी सब में क्या आ जाएगा? बाद में जितनी भी हैं सब में आ जाएगा जीरो। तो आपका एक बिलियन कितना हो जाएगा? दो तीन जीरो, फिर से तीन जीरो और फिर से तीन जीरो। तो आप देख पा रहे हो दो एम दो, दो तीन चार, दो तीन छह, दो चौकू आठ और एक नौ, तो नौ जीरो। इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, ठीक है। और कितना हो गया बच्चों? एक अरब। इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, ठीक है, करोड़, दस करोड़, और ये हो गया बच्चों एक अरब। करोड़ के बाद में क्या आता है? अरब। तो ये एक अरब पब्लिक को रिप्रेजेंट करता है वन मिलियन, अगर अपन यूट्यूब पे बात कर रहे हैं। या किसी के आपने देखा हो तो बिलियंस फॉलोवर होते हैं, आपने सुना होगा अक्सर ट्विटर पर कि किसी भी सेलिब्रिटी के कितने फॉलोवर हैं, ठीक है। तो फॉलोवर का मतलब है कि उसको उतने लोग पसंद करते हैं और वो लोगों की क्या होती है, वो लोगों की संख्या होती है। अब वो बिलियन में क्यों होती है? क्योंकि ऐसा ना थोड़ी है कोई किसी सेलिब्रिटी को एक ही देश के लोग फॉलो करते हो, उसको अलग अलग देशों के बहुत सारे लोग फॉलो करते हैं। तो हमारे देश की जो संख्या है वो सवा सौ करोड़ है, ठीक है, तो और देशों की भी पॉपुलेशन होगी, वहाँ के भी लोग ऐड हो जाएंगे। तो इस तरीके से जो इंटरनेशनली है, अगर पॉपुलेशन को वो जो भी क्वांटिटी होती है लोगों की, जो फॉलो करने वाले हैं, सब्सक्राइबर हैं, उनकी संख्या को अंग्रेजी पद्धति में डिनोट करते हैं। अब आइएगा दोस्तों हम क्वेश्चंस देखते हैं। ये चीज आपके बिल्कुल समझ में आ गई होगी। आप इस टेबल को देख लीजिएगा, ढंग से समझ लीजिएगा आप बार बार कि इकाई को हम एक ब्लॉक से रिप्रेजेंट करते हैं, दहाई को हम एक ब्लॉक से करते हैं, सैकड़े को हम सिंगल ब्लॉक से करते हैं, हजार को हम तीन ब्लॉकों में रिप्रेजेंट करते हैं, चार पाँच छह। ऐसे ही अगर हम मिलियन की बात करें तो मिलियन को भी बच्चों हम तीन ब्लॉकों में रिप्रेजेंट करेंगे, और बिलियन को भी हम तीन ब्लॉकों में रिप्रेजेंट करेंगे, और ट्रिलियन को भी हम तीन ब्लॉकों में रिप्रेजेंट करेंगे। अभी दोस्तों मैंने बात करी थी कि एक बिलियन में कितने होते हैं, तो दोस्तों देखिएगा यहाँ पर अपना एक अरब आ रहा था और एक ही यहाँ पे आ रहा था, तो एक अरब किसके बराबर होता है, टेबल से आप डायरेक्ट पता कर पा सकते हो। तो दोस्तों अपन इसको क्या बोल रहे हैं, अरब बड़ा ब्लॉक है, और यहाँ पर अगर एक लिखूंगा तो एक अरब, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर लिख देता हूं मान लो दस, तो ये दस अरब किसको किसको रिप्रेजेंट करेगा, टेन बिलियन को। अगर आपसे एग्जामिनर पूछ ले टेन बिलियन में, टेन बिलियन में कितनी क्वांटिटी होती है, तो हम बोल देंगे टेन अरब होती है। जैसे अपन ने बात करी थी टेन मिलियन में, तो टेन मिलियन में अपन ने बात करी थी टेन लाख होती है। तो ये चीज बच्चों आपके क्लियर समझ में आ गई होगी। अब अपन चलते हैं बच्चों क्वेश्चंस की ओर। देखिएगा पहला क्वेश्चन है आपका, कौन सी पद्धति का अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति, शब्दों में लिखित या दी गई संख्याओं को अंकों में लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर देख सकते हो आप, शब्दों में आपको इस तरीके से लिखा हुआ मिलेगा चार मिलियन दो हजार ग्यारह। तो अब कुछ बच्चे तो कंफ्यूज हो गए होंगे कि सर अभी जो भारतीय संख्या पद्धति में हम संख्या पढ़ रहे थे उससे तो ये बहुत अलग है। तो बिल्कुल बच्चों अलग है, यही इसीलिए आपको पढ़ाई जा रही है, ठीक है। तो चार मिलियन दो हजार ग्यारह कैसे लिखेंगे, तो आइएगा बच्चों देखिएगा, हम टेबल को देखते हैं आपकी को, टेबल में चलिएगा सीधा। ये रही बच्चों हमारी टेबल। अब आप इसमें देखिएगा, ये है हमारी बच्चों टेबल, और इस टेबल में आप देख पाओ तो इकाई का एक ब्लॉक, ढाई का एक ब्लॉक, सैकड़े का एक ब्लॉक, जबकि हजार के तीन ब्लॉक, मिलियन के तीन ब्लॉक और बिलियन के भी तीन ब्लॉक। आपका क्वेश्चन क्या है बच्चों, चार मिलियन, चार मिलियन, तो चार मिलियन के भाग में हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे चार, तो जीरो जीरो चार मिलियन, दो हजार, तो दो हजार के वाले ब्लॉक में बच्चों क्या लिखेंगे हम, ओनली दो लिखेंगे, ठीक है, और हम बीच में लगाएंगे जीरो जीरो, और हमारे पास में ग्यारह है तो ग्यारह इकाई का अंक एक और ढाई का अंक एक और लिखेंगे जीरो। तो बच्चों फाइनली जो आंसर आ जाएगा इसका वो आ जाएगा चार डबल जीरो बीस डबल वन, चार डबल जीरो बीस डबल वन। तो बच्चों ये कहलाएगा आपका चार मिलियन, चार मिलियन। बच्चों यही उपाय है इसको समझने का। बाकी अगर आप अब बच्चों आपका जो इकाई दहाई है ना वो कॉन्सेप्ट फेल है यहाँ पर, जो आप इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, ये इस तरीके से आप जो भारतीय संख्या पद्धति में संख्या को आप काउंट कर लेते थे और उनको शब्दों में लिख लेते थे, अंकों में भी कन्वर्ट कर देते थे, वो कॉन्सेप्ट बच्चों क्या हो गया अब आपका फेल हो चुका है। अब आपको ध्यान रखना है इकाई दहाई सैकड़ा, यहां तक तो बच्चों आपको सेम प्रोसेस रहेगा। उसके बाद में बच्चों जो हजार वाली संख्या है वो आपकी रहेंगी तीन डिजिट की, और उसके बाद में बिलियन मिलियन वाली संख्या है वो भी आपकी क्या रहेंगी तीन डिजिट की। तो तीन तीन में कंपैरिजन करते चलिएगा, तो ये आपकी तीन, ये आपकी तीन, तो बच्चों ये तो हो गई इकाई ढाई सैकड़ों, तो हम इनको तो क्या बोल देंगे, ग्यारह बोल देंगे। और तीन डिजिट की इनकी बात करें तो ये आपकी क्या आती है, इकाई ढाई सैकड़े के बाद में आता है हजार, तो यहां पर ओनली क्या है दो, तो इसको हम बोल देंगे दो हजार। इसके बाद में आता है दोस्तों अंग्रेजी पद्धति में आपका मिलियन, और मिलियन में ओनली क्या है चार, तो हम क्या लिख देंगे चार मिलियन, तो चार मिलियन दो हजार ग्यारह। इस तरीके से हम इसका सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, आठ सौ एक मिलियन पैतालीस हजार चार सौ चार सौ सात, कितना है बच्चों चार सौ सात। अब दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये अंग्रेजी पद्धति के अंदर, अंग्रेजी पद्धति के अंदर देखेगा एक बार सौ यहाँ गया और फिर से सौ यहाँ पे आ गया, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आपको ध्यान रखना है अंग्रेजी पद्धति में सौ एक से अधिक बार रिपीट हो सकता है। तो दोस्तों हम किस तरीके से लिखेंगे इसको डायरेक्ट देखिएगा। तो मैंने आपको बताया था इसको लिखने के लिए वही दाईं तरफ से हम लिखते हुए आएंगे। सबसे पहले देखेंगे चार सौ सात, तो दोस्तों चार सौ सात तो हम आसानी से लिख सकते हैं, इकाई ढाई सैकड़ा हजार। इसके बाद में दोस्तों जो आपका क्या पोर्शन आएगा हजार वाला, और हजार की भी आपको तीन संख्या लिखनी है। तो हमारे पास में क्या है ओनली पैंतालीस हजार है दोस्तों, तो पैंतालीस के लिए हम लिखेंगे पैंतालीस और एक जीरो लगा देंगे। इसके बाद में दोस्तों हमारा आता है मिलियन, हजार के बाद में अंग्रेजी पद्धति में इसकी भी तीन संख्या तीन डिजिट में लिखेंगे, तो यहाँ पर है आठ सौ एक, तो दोस्तों डायरेक्ट लिखिएगा आठ सौ एक। तो दोस्तों आठ सौ एक मिलियन जीरो पैंतालीस का मतलब पैंतालीस हजार और चार सौ सात। तो दोस्तों इस तरीके से तो हम डायरेक्ट लिख पाते हैं। अब अगर जिन बच्चों के समझ में नहीं आया वो बच्चे समझिएगा कैसे लिखा है। तो दोस्तों ये हमारा रहा चार्ट, इसके अंदर आपके समझ में आ गया होगा हम क्या करते हैं, इकाई को अकेला, दहाई को अकेला और सैकड़े को अकेला छोड़ते हैं। हजार के हम तीन भाग कर लेते हैं, मिलियन के भी तीन भाग कर लेते हैं। क्लियर। और दोस्तों अब हम देखते हैं सबसे पहले दी गई संख्या में हमको मिलियन में क्या दिया है। तो बच्चों हमारा मिलियन ये रहा, हमको मिलियन में कितना दिया है बच्चों, मिलियन में दिया है हमको कितना, 800, कितना दिया है 801 मिलियन। तो बच्चों हम इसमें लिखेंगे 801, ये हो गया हमारा मिलियन वाला ब्लॉक। इसके बाद में बच्चों हमको क्या दिया है, पैंतालीस हजार। अब आते हैं हम हजार वाले ब्लॉक में, तो ये रहा हमारा बच्चों हजार वाला ब्लॉक। तो हजार में हमको क्या दिया है, ओनली पैंतालीस, तो हम क्या लिखेंगे जीरो पैंतालीस। इसके बाद में हमको दिया गया है बच्चों चार सौ सात। तो चार सौ सात में तो अब कोई दिक्कत ही नहीं है, हम क्लियरली लिख देंगे चार सौ सात। अब इसको हम एज इट इज लिख देंगे, एज इट इज जो होगा वही संख्या आपकी क्या हो जाएगी आंसर। तो आठ सौ एक, जीरो पैंतालीस, चार सौ सात। तो बच्चों आप देख पा रहे हो आठ सौ एक, आठ सौ एक, जीरो पैंतालीस और चार सौ सात, यही हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, जिन लोगों के समझ में नहीं आया एक बार फिर से देखते हैं। देखिएगा क्वेश्चन है ये, जिनके समझ में आ गया वो कमेंट बॉक्स में आंसर करें। पांच सौ पैंतालीस मिलियन, पांच सौ पैंतालीस मिलियन, तो दोस्तों ये मिलियन का ब्लॉक हो गया, तीन संख्याओं का एक। आठ सौ पंद्रह हजार, आठ सौ पंद्रह हजार, ये हजार का ब्लॉक हो गया, ये मिलियन का हो गया। और दोस्तों पांच, डायरेक्ट पांच दिया है, तो ये इकाई, ये दहाई, ये सैकड़ा, ये इकाई दहाई सैकड़े के ब्लॉक। तो दोस्तों देखिएगा दाईं ओर से लिखना शुरू करते हैं, पांच दिया है, पांच ओनली ऑन इकाई का अंक है, ना दहाई का दिया ना सैकड़े का दिया, तो हम लिखेंगे जीरो जीरो। इसके बाद में आते हैं हम हजार वाले सेक्शन में। हजार वाले सेक्शन में हमको दिया है आठ सौ पंद्रह, तो दोस्तों हम लिख देंगे आठ सौ पंद्रह। उसके बाद में चलते हैं मिलियन वाले सेक्शन में। ये हमारा मिलियन वाला सेक्शन था, ये हमारा हजार वाला था, ये हमारा इकाई वाला, ये दहाई वाला, ये सैकड़ा वाला। ठीक है दोस्तों, तो पाँच सौ पैंतालीस, तो पाँच सौ पैंतालीस में आप देख पा रहे हैं, तो यूं क्यों लिख देंगे पाँच सौ पैंतालीस। तो दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो ये संख्या है पाँच सौ पैंतालीस मिलियन। कैसे पढ़ेंगे इसको, पाँच सौ पैंतालीस मिलियन आठ सौ पंद्रह हजार और पाँच। तो दोस्तों इसको अगर इंग्लिश में बोलेंगे तो हम क्या बोलेंगे कि five hundred forty five million eight hundred fifteen thousand और दोस्तों फाइव। इस तरीके से हम इसको इंग्लिश में लिख पाएंगे। तो आपके बिल्कुल समझ में आ गई होगी। अगर जिनको समझ में नहीं आई है तो वो स्टूडेंट टेबल में देखिएगा। टेबल में आप देखिएगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनके मिलियन के तीन, थाउजेंड के तीन, बाकी सबके एक एक।
ये चीज में टेबल हमको बिल्कुल याद हो जानी चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय पद्धति की जो रेड में टेबल है नीचे वाली और ऊपर वाली टेबल है ये दोस्तों भारतीय पद्धति की, आपको कंफ्यूज नहीं होना। भारतीय पद्धति में हजार को दो भागों में, लाख को दो भागों में, करोड़ को दो भागों में, अरब को दो भागों में, खरब को दो भागों में, आगे भी हम ऐसे ही डिवाइड करते हैं। जबकि अंग्रेजी संख्या या अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में हम क्या करते हैं, इकाई ढाई सैकड़े को एक एक में और हजार को तीन में, बिल मिलियन को भी तीन में और बिलियन को भी तीन में और ट्रिलियन को भी तीन में डिवाइड करते हैं। अब देखिएगा हमारा क्वेश्चन था, क्वेश्चन क्या था बच्चों, क्वेश्चन था हमारा 545 मिलियन। तो हम सबसे पहले चलते हैं आपके किसमें, मिलियन वाले ब्लॉक में। तो दोस्तों ये रहा हमारा मिलियन वाला ब्लॉक, ये रहा हमारा मिलियन का ब्लॉक। मिलियन के ब्लॉक में हमको क्या दिया था, 545, तो हम लिख देंगे 545। अब चलते हैं हम हजार वाले ब्लॉक में। इसके बाद में हमको दिया था 815,000, तो 815 लिख देंगे। उसके बाद में दोस्तों हमको सैकड़े में कुछ भी नहीं दिया, ढाई का कुछ भी नहीं दिया, इकाई का दिया था 5, तो ये हो गया हमारा 545 मिलियन 815,000 और 5। ये हो गया बच्चों 545 मिलियन 815,000 और 005। तो इस तरीके से ही बच्चे आप क्या कर पाओगे, सही लिख पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 2। अब दोस्तों क्या करेगा, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में आपको क्या दे देगा, संख्या दे देगा। अब दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में कोई संख्या नहीं होती, संख्या सेम होती है आपकी हिंदी और अरबिक मेथड पे, चाहे भारतीय पद्धति हो चाहे अंतर्राष्ट्रीय पद्धति हो। बट अब जो शब्दों में आपको बदलवाएगा ना, वो बदलवाएगा अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में, ना कि आप ऐसे लिख दोगे इकाई ढाई सैकड़ों हजार दस हजार लाख। अगर आप इसको भारतीय पद्धति में इस संख्या को लिखोगे तो क्या हो जाएगी आपकी दो लाख बावन हजार आठ सौ चौंतीस होगी कि नहीं होगी? ये तो हो जाएगी बच्चों भारतीय पद्धति में। बट अब इसको अगर हम अंग्रेजी या अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में लिखें तो कैसे लिखोगे बच्चों? अब आएगी समस्या आपको। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस संख्या को लिखना है two five two eight three four और वही दाईं ओर से इकाई ढाई सैकड़ों, यहां तक तो आपको करना है काउंट। और इसके बाद में आपको मालूम होना चाहिए कि जब भी हम अंग्रेजी पद्धति में लिखेंगे तो हमारा ब्लॉक आता है हजार का, और हजार में हम लिखते आए तीन संख्या। क्लियर? इसके बाद में हमारा ब्लॉक आता है मिलियन का, और मिलियन में भी हम लिखते आए तीन संख्या। तो मिलियन में तो यहाँ कुछ भी नहीं है, तो हम इसको लिखेंगे 252,000, यानी कि 200, इसको हम कैसे लिखेंगे बच्चों, दो सौ बावन हजार आठ सौ चौंतीस, ठीक है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो भारतीय पद्धति और अंग्रेजी पद्धति हजार तक की बात होती है तो दोस्तों बिल्कुल समान नहीं होती, जबकि इकाई ढाई सैकड़े तक की बात होती है तो बिल्कुल समान होती है। तो आप देखिएगा 834 लास्ट में भी है, 834 इसमें भी है। बट अगर जैसे ही हजार की बात आएगी तो आप देखिएगा अंग्रेजी पद्धति में एक बार 100 यहाँ पर लिख चुके हैं और यहाँ पर फिर से 100 रिपीट हो गया, जबकि ऐसा आपका भारतीय पद्धति में नहीं होता है। भारतीय पद्धति में आप देख पा रहे हैं 2 लाख आ गया, 2 लाख आ गया, जबकि यहाँ पर दो सौ बावन हजार ही चल रहा है। तो ये दोनों में डिफरेंस है, आप आसानी से समझ गए होंगे। दोस्तों और क्वेश्चन देख लीजिएगा। दूसरा क्वेश्चन है हमारा ये रहा, इसको आप फटाफट से आप काउंट कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों क्लास ज़्यादा टाइम की हो जाएगी इसलिए हम क्लास को जल्दी समाप्त करेंगे। दोस्तों फटाफट से ये हमारे जो कुछ क्वेश्चन है इनको आप सॉल्व कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप इसका आंसर कीजिएगा, तो किस तरीके से हम आंसर कर पाएंगे देखिएगा। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले लिखेंगे नाइन टू फाइव, इकाई ढाई सैकड़ों, ये हमारा सेम होता है। इसके बाद में दोस्तों तीन डिजिट में हमारे पास में होती है हजार, एक दो तीन, और मिलियन भी हमारे पास में कितने में होती है, तीन डिजिट की। तो हम लिखेंगे, हमने यहाँ तक लिख ली, फिर लिखेंगे हम 538 और 008, तो ये हो जाएगा हमारा आठ मिलियन पाँच सौ अड़तीस हजार और पाँच सौ उनतीस। इस तरीके से दोस्तों हम इसको लिखेंगे। अगर जिन बच्चों को समझ में नहीं आया वो टेबल में देख लीजिएगा कैसे लिखेंगे। तो बच्चों हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। हमारे पास में इकाई एक होता है, ढाई एक होता है, सैकड़ा एक होता है, ठीक है, और हजार के तीन ब्लॉक, मिलियन के तीन ब्लॉक। क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन में हमको क्या दिया है, आठ सौ तिरपन। तो बच्चों हम क्या करेंगे, दाईं ओर से, दाईं ओर से इस टेबल में एज it is संख्या को लिख देंगे इधर से। तो लिखिएगा आप दाईं ओर से क्या है, हमको दिया गया है संख्या, उसमें दिया गया है नौ दो पांच, ठीक है, उसके बाद में आठ तीन पांच, उसके बाद में हमको दिया गया आठ और जीरो जीरो है नहीं तो हम लगा देंगे। तो दोस्तों अब इसको किस तरीके से पढ़ेंगे, तो यहाँ पर क्या है अकेला आठ, तो हम इसको पढ़ेंगे आठ मिलियन, और यहाँ पर है पाँच सौ अड़तीस, तो पाँच सौ अड़तीस हजार, और दोस्तों ये कंप्लीट एक साथ में पढ़ते हैं हम पाँच सौ उनतीस, तो हमारा ये हो जाएगा आंसर सही आठ मिलियन पाँच सौ अड़तीस हजार और पाँच सौ उनतीस।
एक क्वेश्चन और देख लीजिएगा दोस्तों, अंतिम क्वेश्चन है आज की क्लास का, सॉल्व कीजिएगा इसको। तो दोस्तों इसको कुछ नहीं करना आपको, टेबल में एज इट इज रख देना है। तो सबसे पहले हमारा होता है इकाई, फिर होता है दहाई, फिर होता है हमारा सैकड़ा। और हम क्या करते हैं अंग्रेजी पद्धति में हजार को तीन भागों में डिवाइड करते हैं और उसके बाद में मिलियन को भी हम तीन भागों में डिवाइड कर लेते हैं। क्लियर दोस्तों? तो यहां तक आप लोग सब लोग कर लोगे। तो अब इस संख्या को हम दाईं ओर से एज इट इज लिख देंगे, सात जीरो आठ पांच सात सात और दो। अब दोस्तों हम देखेंगे ये दो किस ब्लॉक में आ रहा है, तो मिलियन में। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा दो मिलियन सात सौ पिचहत्तर। कौन से ब्लॉक में? हजार। तो सात सौ पिचहत्तर हजार। और दोस्तों इसको हम एज इट इज लिख ही लेंगे क्योंकि बच्चा बच्चा जानता है, तो हम लिखेंगे आठ सौ सात और यही हो जाएगा हमारा बिल्कुल राइट आंसर। तो दोस्तों धन्यवाद आज की क्लास को मेरे साथ में देखने के लिए, आप सभी को मैं धन्यवाद देता हूं। तो दोस्तों आज की क्लास में आप इसी तरीके से मेरे साथ में रेगुलर जुड़े रहे। मैं आशा करता हूं कि आज की क्लास में जो भी मैंने समझाने की कोशिश की है उसको आप हंड्रेड पूर्ण तरीके से समझ पाए होंगे। और जिन स्टूडेंट जो आर्ट बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं वो स्टूडेंट जरूर इस क्लास को देखें बच्चों। इसके अलावा जो स्टूडेंट एस टी सी बी यानी कि बी एस टी सी का जो प्रवेश परीक्षा भी लगेगा, इसके अलावा पी टी ई टी उसकी जो एग्जाम लगेगी, प्रवेश परीक्षा लगेगी, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास के रिजल्ट डिक्लेयर हो चुके हैं। तो जो स्टूडेंट बी एस टी की बी एस टी सी का जो प्रवेश पात्रता परीक्षा देंगे और पी टी ई टी की पात्रता परीक्षा देंगे वो स्टूडेंट भी इन क्लास को देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो क्लास को आप लाइक करें और दोस्तों अपने जितने भी टेलीग्राम चैनल है, व्हाट्सएप ग्रुप है, उनमें शेयर करें। और दोस्तों चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको टाइम से जो भी क्लास आपकी शेड्यूल है उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। थैंक यू दोस्तों।